स्नैपी गर्ल Sapna Choudhary की दो दिन से कोई वीडियो अपलोड नहीं हुई है। ऐसा माना जा रहा है कि फैमिली में जो भी विवाद हो रहे हैं या उनकी जेठानी उनके जो खिलाफ में बोल रही हैं, उनके ऊपर आरोप लगा रही हैं, उन वजह से सपना बहुत ही ज़्यादा डिस्टर्ब है और उनकी फैमिली में भी बहुत ही ज़्यादा डिस्टर्बेंस है और वो इन चीज़ों को नहीं चाहते हैं क्योंकि इनसे उनकी रिश्तेदारी भी ख़राब हो रही है और चार लोगों में उनकी जग हसाई हो रही है। तो ऐसा माना जा रहा है कि Sapna Choudhary को उनके परिवार ने कुछ दिन व्लॉगिंग करने के लिए मना किया है। अब देखते हैं Sapna Choudhary कब तक अपने चैनल पे फिर से वीडियो शेयर करके अपनी रियल वजह बताती हैं। तब तक हम यही उम्मीद करते हैं कि उन वो अपने परिवार के साथ बिल्कुल सेहतमंद रहें, खुश रहें और जैसा उन्हें अच्छा लगता है और जब वो अपने आप को तैयार कर लेती हैं तो वो अपनी वीडियो ज़रूर शेयर करें, क्योंकि सपना के चाहने वाले, उनके सपोर्टर जो भी हैं, वो उनकी वीडियो के द्वारा उनकी ज़िंदगी को देखते हैं, उनके दर्द को बांटते हैं और वो कभी भी नहीं चाहते कि सपना किसी बात से परेशान हो। तो उनकी वीडियो के ज़रिए न केवल वो सपना के लाइफ को जानते हैं, बल्कि वो अपनी बातें और अपना जो दुख होता है वो भी सपना से शेयर करते हैं। क्योंकि हमने हाल के वीडियो में देखी थी कि सपना के व्लॉगिंग में जो बर्थडे का वीडियो भी डाला गया था, कई लोग उसकी वजह से भी ऑब्जेक्शन उठा रहे थे। कई लोग कह रहे थे कि कैसे सपना ऐसे टाइम में भी अपना बर्थडे सेलिब्रेट कर सकती है। तो दोस्तों, हम बस यही उम्मीद करते हैं कि सपना जल्द से जल्द इन सारी दिक्कतों से उभर कर अपनी व्लॉगिंग को फिर से स्टार्ट करें।